Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग 11 जनवरी 2022, 17 जनवरी 2022 और 21 जनवरी 2022 को जो ONLINE EXAM हुआ था उसके फर्स्ट पेपर का हिंदी का पेपर हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग 11 जनवरी 2022 के पेपर को सॉल्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। 91 से 99 क्वेश्चन को हमें पढ़ने के लिए सबसे पहले हमें गद्यांश को पढ़ना पड़ेगा। चलिए पहले गद्यांश को पढ़ लेते हैं। दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। असल और बनावटी में अंतर धुंधलाने के कारण सेवाएं या कुछ भी देने के लिए सुपात्र का चयन आजकल चुनौतीपूर्ण है। इसके लिए विशेष सूझबूझ और विवेकशीलता आवश्यक है। उपलब्धि या सफलता स्वयं में लक्ष्य नहीं हो सकती, बल्कि व्यक्ति के सतत निवेशों का स्वाभाविक प्रतिफल होती है। मन और निष्ठा से निष्पादित कार्य में व्यक्ति के समूचे कौशल प्रयुक्त होते हैं और उसमें समाज को देने का भाव प्रधान रहता है। लेन देन में निष्ठा का नियम आशीर्वाद के आदान प्रदान में भी लागू होता है। अनेक व्यक्ति उन बुजुर्गों से आशीर्वाद पाना अपना अधिकार समझते हैं जिनकी सुध लेना तो दूर, जिन्हें हे मानते हुए उनसे सदी सदा दूरी बनाए रखी हो। आशीर्वाद तो बड़ी बात हुई, एक तुच्छ सी चीज़ आपको यूं ही कोई क्यों देगा। आशीर्वाद बर्गर या सिम कार्ड सी भौतिक बाजार में सहज उपलब्ध होने वाली वस्तु नहीं है। उसे दिल से सम्मान देना होगा। देने वाला आपकी मंशाओं और फितरत को समझता है। आप भले ही कुछ ना दें, यह भी आवश्यक नहीं कि उसके सानिध्य में रहें, पर उसके विचारों भावनाओं को श्रेष्ठ समझते हुए वैसा करने का यत्न करेंगे तो वह हृदय से आप आशीर्वाद बरसाएगा और आप धन्य हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस पैराग्राफ से रिलेटेड नीचे क्वेश्चंस दिए हुए हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। फर्स्ट 91 नंबर का क्वेश्चन है, असल और बनावटी में अंतर धुंधलाने का क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, असली और बनावटी में अंतर करना कठिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 92, सेवाओं या कुछ देने के लिए किसका चयन करना कठिन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, सुपात्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 93, उपलब्धि या सफलता व्यक्ति के सतत निवेशों का स्वाभाविक प्रतिफल होती है का क्या तात्पर्य है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, व्यक्ति द्वारा किए गए निरंतर प्रयासों से उपलब्धि या सफलता प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 94 नंबर का क्वेश्चन, गद्यांश के अनुसार व्यक्ति के समग्र कौशल में किस कौशल किसमें प्रयुक्त होते हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, मन और निष्ठा से किए गए कार्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 95, मन और पूर्ण निष्ठा से किए गए कार्य में कौन सा भाव प्रमुख होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर 1, परमार्थ का। किसका? परमार्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु बाजार से नहीं खरीदी जा सकती? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर आशीर्वाद। आशीर्वाद बाजार से नहीं खरीदा जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन, स्वाभाविक में प्रत्यय है। स्वाभाविक में कौन सा प्रत्यय है फ्रेंड्स? वो तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा एक, एक प्रत्यय लगा हुआ है स्वाभाविक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, समय समय शब्द है, देश शब्द, विलोम शब्द, पुनरुक्त शब्द या आगत शब्द। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री पुनरुक्त शब्द। समय समय क्या है? पुनरुक्त शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन, सफलता शब्द है। सफलता शब्द क्या है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या क्रिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन संज्ञा। सफलता शब्द क्या है? एक संज्ञा है। आगे हम लोगों को वन हंड्रेड से वन हंड्रेड फाइव तक के क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए पहले पद्यांश को पढ़ना पड़ेगा। चलिए पद्यांश को पढ़ लेते हैं। जब संवेदनाएं ही नहीं रहेंगी तो संवेदनाएं लिखने वाले कभी भी लुप्त हो जाएंगे। डायनासोर की तरह ही यह मेरा अपना लालच है जिसे सोचकर मैं दरवाज़ा खोलता हूँ और संवेदनाओं को अंदर ले जाता हूँ, ले, ले लेता हूँ। किसी से कहना मत दोस्तों, मैं समृद्ध हो गया हूँ। इन संवेदनाओं के साथ दुख बस एक बात का है, मेरे यहाँ आने से पहले वो कुछ और घर भी गए थे, उन्होंने कुछ दरवाजे और खटखटाए थे, लेकिन लेकिन खैर हो सकता है कल आपके यहाँ आएँ। आप इन्हें वापस मत वापस मत जाने देना, घर के अंदर ले लेना और समृद्ध हो जाना इन संवेदनाओं के साथ। चलिए फ्रेंड्स फटाफट से क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। लेखक ने किस खतरे की ओर संकेत किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, संवेदनाओं की समाप्ति के साथ लेखन कार्य भी समाप्त हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड वन, कवि ने किस बात का आग्रह किया है? कवि ने संवेदनशील होने का आग्रह किया है। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड टू, लेकिन पद किस स्थिति की ओर संकेत करता है? जो होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थ्री, दरवाज़ा खोलने से अभिप्राय है। तो दरवाज़ा खोलने से क्या अभिप्राय? संवेदनाओं को अपने जीवन में उतारना। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred four number question, संवेदनशील व्यक्तित्व होने का भाव किस शब्द में से अभिव्यक्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू समृद्ध होने से, समृद्ध होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड फाइव, समूह से भिन्न शब्द कौन सा है? दोस्त, डायनासोर, दरवाजे, खटखटाए। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा खटखटाए। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट, क्योंकि ये सब हमारी संज्ञाएं हैं और खटखटाए क्या है? हमारी एक क्रिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रीय भाषा को परिभाषित करता है? तो क्षेत्र में भाषा की बाघ विशेषताएं, ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा संकेत भाषा के संबंध में सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, संकेत भाषा का व्याकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड एट, भाषा सीखना डैश है। भाषा सीखना क्या है? सुविचारित एवं तथा चेतन। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। भाषा सीखना सुविचारित तथा चेतन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 109, कक्षा में बहुभाषिकता एक रणनीति के रूप में प्रयुक्त करने से क्या तात्पर्य है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू हो जाए, शिक्षार्थियों की भाषा को भाषाओं के शिक्षण अधिगम तथा विषय वस्तु के लिए प्रयोग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 110, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में हिंदी भाषा के संबंध में सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यह भारत की राष्ट्रभाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 111, निम्नलिखित में से आप किसे प्रामाणिक सामग्री के रूप में रूप में स्वीकार नहीं करेंगे? तो इसका right answer option number three हो जाएगा, पाठ्यपुस्तक लेखक द्वारा कोविड नाइन्टीन पर लिखा निबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 112, कक्षा अर्थ की शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को पाठ पढ़ने के अनुवर्ती कार्य के रूप में क्रम से कहानी की घटनाओं तथा विचारों को लिखने के लिए कहती है, वह क्या कर रही है? तो वह अपने शिक्षार्थियों को उप विषय वस्तु के निर्माण के लिए कह रही है। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred fourteen thirteen, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा भाषा की कक्षा में साहित्य पाठ्य सामग्री के शिक्षण के संबंध में सत्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, साहित्य पाठ्य सामग्री का प्रयोग व्याकरण शिक्षण के लिए किया जाना चाहिए। ये वाला ऑप्शन हमारा गलत है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred fourteen number question, Ravindra समाचार पत्र में एक लेख पढ़ता है जिससे कि वह अगले दिन उन अपने समूह में उस पाठ्य वस्तु का संपूर्ण विचार प्रस्तुत कर सके। इस उसके इस पठन को किस रूप में जाना जाता है? तो इसे जाना जाता है सरसरी तौर पढ़ना। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 115, पढ़ते समय वह शब्द पहचानती है किंतु स्वयं से उसे प्रयोग करने में समर्थ नहीं है। इस शब्द भंडार को किस रूप में जाना जानते हैं? तो इसके राय, रा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, निष्क्रिय शब्द भंडार के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six one hundred sixteen, आधारभूत अंतः वैयक्तिक संप्रेषण कौशल डैश है, कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन, भाषा का वर्तमान में प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 117, कौन सा लेखन उपागम शिक्षार्थियों को लेखन सिखाने के लिए लेखन के विभिन्न स्तरों से गुजरने का अवसर प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर टू, प्रक्रिया उपागम। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 118, अरुण और राहुल शिक्षक अपनी व्याकरण की कक्षा में पहले व्याकरण बिंदुओं, वाच्य और काल का परिचय देते हैं और यह समझाते हैं कि नियम किस तरह बनते हैं और किस तरह संदर्भ का प्रयोग करते हैं। इसके उपरांत वे शिक्षार्थियों को भाषा मदों के अभ्यास के लिए बहुत सारे कार्य देते हैं। व्याकरण सीखने सिखाने की यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह प्रक्रिया कहलाती है घोषणात्मक ज्ञान। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा सीखने के लिए निवेश आधारित कार्य है? तो इसका right answer option number one हो जाएगा। शिक्षार्थी पाँच के समूह में कहानी पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शिक्षा की संकल्पना नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, ध्वनि की तरंग लंबाई। फ्रेंड्स, हमारा ग्यारह जनवरी 2022 का पेपर सॉल्व हो चुका है। अब हम लोग आगे सत्रह जनवरी 2022 का पेपर सॉल्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स देख लीजिए, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये सत्रह जनवरी 2022 का पेपर लिया हुआ है। ये रहा आपका सत्रह जनवरी 2022। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इस पेपर को भी फटाफट से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। मन में विश्वास रखें तो कोई हार नहीं सकता, पर मन में शंका रहे तो कोई जीत नहीं सकता। जिंदगी हमें रोने के सौ मौके देती है तो मुस्कुराने के भी हजार बहाने देती है। प्रकृति ने हर चीज़ का एक जोड़ा बनाया हुआ है, रात और दिन, अंधेरा और उजाला, गोरा और काला, अच्छा और बुरा, उत्थान और पतन, हार और जीत, सभी को इन दो परस्पर विरोधी चीज़ों के बीच संघर्ष करते रहना होता है। संघर्ष अकेले ही करना होता है, भीड़ तो मरती है, जीत जाने के बाद बस इतना सा हुनर सीखना है, ज़मीन पर रहकर आसमान को जीतना है। दूसरों को समझना बुद्धिमानी है, खुद को समझना असली ज्ञान है। दूसरों को काबू करना बल है और खुद को काबू करना वास्तविक शक्ति। चलिए फ्रेंड्स, इस पैराग्राफ से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं उनको हम लोग पढ़ते हैं। मन में विश्वास रखने से किसकी प्राप्ति होती है? तो मन में विश्वास रखने से प्राप्ति होती है जीत की। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन्टी टू नंबर क्वेश्चन, विज्ञान वास्तविक ज्ञान किसे कहते हैं? तो वास्तविक ज्ञान कहते हैं अपने आप के बारे में समझ बनाना। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, संघर्ष अकेले करने करना होता है का अर्थ है। इसका अर्थ है फ्रेंड्स संघर्ष में स्वयं ही जूझना होता है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा नाइन्टी फोर नंबर क्वेश्चन, जिंदगी हमें रोने के सौ मौके मौके देती है तो मुस्कुराने के भी हजार बहाने देती है, से तात्पर्य है। तो इसका right answer option number two हो जाएगा, जिंदगी में सुख दुख दोनों ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा समूह से भिन्न है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर तरह तरह, क्योंकि दिन रात हमारा ये अपोजिट वर्ड्स हैं, अंधेरा उजाला भी अपोजिट वर्ड्स है, गोरा काला भी अपोजिट वर्ड है, हमारा तरह तरह एक जैसे वर्ड हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका right answer option number four हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा गद्यांश में नहीं है? रात और दिन, सुख और दुख, अच्छा और बुरा, उत्थान और पतन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर टू सुख और दुख। सुख और दुख जो जोड़ा है ये हमारा गद्यांश में दिया हुआ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन, पतन शब्द का विलोम क्या है? तो पतन शब्द का विलोम क्या होता है? उत्थान। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, गद्यांश के अनुसार सच्ची शक्ति है, तो गद्यांश के अनुसार सच्ची शक्ति क्या है फ्रेंड्स? स्वयं पर नियंत्रण रखना। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है नाइन्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, जमीन पर रहकर आसमान को जीतना है का भाव है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, विनम्रता के साथ के साथ सफलता की ऊंचाइयों को छूना। नेक्स्ट है हमारा ninety nine number question, hundred number question होगा। इससे पहले हमें एक पद्यांश पढ़ना होगा। चलिए फ्रेंड्स पद्यांश को पढ़ लेते हैं पहले। केवल विदेशी वस्तु ही क्यों, अब स्वदेशी है कहाँ, वह वेशभूषा और भाषा सब विदेशी हैं यहाँ, गुण मात्र छोड़ विदेशियों के हम उन्हीं में सन गए, कैसी नकल की वह हम नक्काल पूरे बन गए, सब स्वाभिमान डुबो चुके जो पूर्व पारावार में आश्चर्य है हम आज भी हैं जी रहे संसार में, किंतु इसे जीना कहें तो फिर कहें मरना किसे, जीना कहाँ है वह नहीं है ध्यान कुछ अपना जिसे। ठीक है फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस दिए हुए हैं, चलिए क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड है, कवि के अनुसार विदेशियों की किस बात की नकल नहीं की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर वन गुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड वन, कविता के किस शब्द के माध्यम से विदेशियों का अनुसरण करने वालों पर व्यंग्य किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री नक्काल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड टू, उन्हीं में सन गए पंक्ति का भाव है? तो इसका राइट आंसर उनके जैसे हो जाना, ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थ्री, जिनका स्वाभिमान समाप्त हो गया है उनका जीना आ, कैसा है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर अशोभनीय है। जिनका स्वाभिमान समाप्त हो गया उनका जीना अशोभनीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred four number question, संसार शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनेगा सांसारिक। ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा इसका चौथा वाला, चौथा वाला आंसर सही हो जाएगा, सांसारिक बन जाएगा ये। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड फाइव, विशेषण शब्द का उदाहरण है संसार, विदेशी, वेशभूषा, मरना। तो इसका right answer option number two हो जाएगा विदेशी। इसमें जो विशेषण शब्द है वो क्या है? विदेशी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सिक्स, थोड़ा सॉर्ट करना पड़ेगा फ्रेंड्स वरना आपको क्वेश्चन पूरा नहीं दिखेगा। ओ गॉड, एक मिनट हो गया। प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षक को मुख्य रूप से निम्नलिखित में से एक पर ध्यान देना चाहिए। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा फ्रेंड्स? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, शिक्षार्थियों के निष्पादन के बारे में विविध तरीकों से जानकारी एकत्रित करना तथा उसे शिक्षार्थियों एवं उनके माता पिता के साथ साझा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सेवन, बच्चे एक या एक से अधिक भाषाओं के ज्ञान के साथ विद्यालय में आते हैं। एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान बच्चों को सहायता करता है। तो किसमें सहायता करता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा, अन्य भाषाओं एवं नए विषयों को आसानी से सीखने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred eight number question, कक्षा तीन के विद्यार्थी की कॉपी का देख को देखते हुए समय भाषा की शिक्षिका ने कुछ त्रुटियाँ देखी और महसूस किया कि बच्चों की त्रुटियाँ स्वाभाविक हैं, उनमें अधिगम उनके अधिगम की संकेतक हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred nine number question. Vygotsky के अनुसार बच्चे साथियों के साथ सामाजिक अंतःक्रिया से सीखते हैं एक भाषा शिक्षक के रूप में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, जोड़े समूह एवं समूह कार्य के लिए योजना बनाएं ताकि वे साथियों के साथ अंतःक्रिया कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 110। भारतीय कक्षाएं बहुभाषी कक्षाएं हैं। बहुभाषिकता के संदर्भ को ध्यान में रखते हुए प्राथमिक स्तर पर बहुभाषी कक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक उपयुक्त है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। शिक्षक शिक्षार्थियों को उनकी स्वयं की भाषा में संप्रेषण करने अभिव्यक्ति हेतु प्रोत्साहित करें तथा उनके विचारों को सम्मान दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 111। भाषा शिक्षक एक ऐसा कार्य दें जो जोड़ा जोड़े समूह में किया जा सके, क्योंकि ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। इस प्रकार के अर्थपूर्ण कार्यों से बच्चे एक दूसरे की सहायता करते हैं एवं सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 112 नंबर क्वेश्चन। एक अध्यापक का अपनी कक्षा में इस बात पर ध्यान जाता है कि एक बच्चे को भाषा पढ़ने एवं समझने में कठिनाई हो रही है, यह डैश का लक्षण हो सकता है। तो यह किसका लक्षण हो सकता है फ्रेंड्स? पढ़ने में अक्षमता या डिसलेक्सिया। पढ़ने में अक्षमता का यानी कि डिसलेक्सिया का ये लक्षण हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 113। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर आकलन करने के संदर्भ में सही है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। आकलन विद्यालय आधारित तथा शिक्षा अधिगम प्रक्रिया के साथ समावेशित होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 114। निम्नलिखित में से आप किसे भाषा की कक्षा हेतु प्रामाणिक सामग्री के रूप में स्वीकार करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री समाचार पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 115। भाषा अधिगम के लिए सामग्री तैयार करने के सिद्धांतों में से एक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। सामग्री औचित्यपूर्ण तरीके से इस तरह अनुसार होनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारा 116 नंबर क्वेश्चन। भाषा अर्जन होता है जब डैश। भाषा अर्जन कब होता है फ्रेंड्स? जब बच्चे बिना सचेतन ध्यान के भाषा ग्रहण करते हैं। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाता है, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 117। भाषा के उत्पादक कौशल हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाषा के कौन से उत्पादक कौशल हैं फ्रेंड्स? वाचन और लेखन। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट वन हंड्रेड एटीन। सभी बच्चे उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 119।
द्विभाषी बच्चे या दो भाषा जानने वाले बच्चे किसी से बात करते समय प्रायः एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं, यह कहलाता है। तो यह क्या कहलाता है फ्रेंड्स? संकेत बदलना। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one hundred twenty number question, विद्यार्थियों के अधिगम के आकलन के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग मार्गदर्शिका को करते हैं डैश। क्या करते हैं friends? Rubrics. Option number one इसका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी हमने ग्यारह और सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस के पेपर को सॉल्व कर लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और भी इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस के पेपर को सॉल्व करते हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इक्कीस जनवरी दो हज़ार बाईस का पेपर लिया हुआ है। एक मिनट मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा दे रही हूँ। ये हमारा इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस का पेपर है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं, पेपर को सॉल्व करते हैं। हमें सबसे पहले गद्यांश को पढ़ना है, फिर इसके क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। सब प्रांतों के उग्र और उदार देशभक्त, क्रांतिकारी और देश विदेश के धुरंधर लोग, संवाददाता आदि गांधी जी को पत्र लिखते और गांधी जी यंग इंडिया के कॉलमों में उनकी चर्चा किया करते। महादेव गांधी जी की यात्राओं के और प्रतिदिन की उनकी गतिविधियों के साप्ताहिक विवरण भेजा करते। इसके अलावा महादेव विदेश, देश विदेश के अग्रगण्य समाचार पत्र जो आंखों में तेल डालकर गांधी जी, गांधी की प्रतिदिन की गतिविधियों को देखा करते थे और उन पर टिप्पणा पर उन पर बराबर टीका टिप्पणी करते रहते थे। उनको आड़े हाथ लेने वाले लेख भी समय समय पर लिखा करते थे। बेजोड़ कॉलम, भरपूर चौकसाई, ऊंचे से ऊंचे ब्रिटिश समाचार पत्रों की परंपराओं को अपनाकर चलने का गांधी जी का आग्रह और कट्टर से कट्टर विरोधियों के साथ पूरी पूरी साथ भी पूरी पूरी सत्यनिष्ठा में से उत्पन्न होने वाली विनय विवेक युक्त विवाद करने की गांधी जी की तालीम, इन सब गुणों ने तीव्र मतभेदों और विरोधी प्रचार के बीच भी देश विदेश के सारे समाचार पत्रों की दुनिया में और एंग्लो इंडियन समाचार पत्रों के बीच भी व्यक्तिगत रूप से एमडी को सबका लाडला बना दिया था। गांधी जी के पास आने से पहले अपनी विद्यार्थी अवस्था में महादेव ने सरकार के अनुवाद विभाग में नौकरी की थी। नरहरि भाई उनके जिगरी दोस्त थे। दोनों एक दूसरे एक साथ वकालत पढ़े थे। दोनों ने अहमदाबाद में वकालत भी साथ साथ ही शुरू की थी। इस पेशे में आमतौर पर वह आमतौर पर स्याह को सफ़ेद और सफ़ेद को स्याह करना होता है। साहित्य व संस्कार के साथ इनका कोई संबंध नहीं रहता, लेकिन इन दोनों ने तो उसी समय से टैगोर, शरदचंद्र आदि के साहित्य को उलटना पलटना शुरू कर दिया था। चित्रांगदा कच देवयानी की कथा पर टैगोर द्वारा रचित विदाई का अभिशाप शीर्षक नाटिका, शरत बाबू की कहानियाँ आदि अनुवाद उस समय की उनकी साहित्यिक गतिविधियों की देन है। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, इहलोक का समानार्थक शब्द है संसार, जगत, मृत्युलोक, परलोक। फ्रेंड्स इसके चारों ही ऑप्शंस गलत दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग, इसमें आपको कॉमन नंबर मिल जाएगा। नैसर्गिक शब्द का विलोम है, तो नैसर्गिक का विलोम जो होता है फ्रेंड्स वो होता है कृत्रिम। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा? कृत्रिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री, विशेषण विशेष्य का उदाहरण है। गोदना, अंकन, नैसर्गिक रंग, पूरे शरीर, सार्वजनिक अभिव्यक्ति। तो विशेषण विशेष नैसर्गिक रंग, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, नैसर्गिक रंग। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रस्तुत गद्यांश का मुख्य विषय क्या है? जनजातीय कबीले, गोदना, रामपंथ। ये क्वेश्चन तो फ्रेंड्स पैराग्राफ से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, वन मिनट है। नाम नामी पंथ के अनुयायी, रामनामी पंथ के अनुयायियों के लिए गोदना। फ्रेंड्स मुझे लगता है ये सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं ये गलत दिए हुए हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन कोई भी पैराग्राफ से रिलेटेड नहीं है। हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसीलिए शायद आंसर की में इसके आंसर दिए हुए नहीं हैं। मुझे दो क्वेश्चंस के आंसर जो पता थे विलोम वगैरह वो मैंने आपको करवा दिए हैं फ्रेंड्स। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पद्यांश को पढ़ लेते हैं। क्या परिचय दूँ मैं अपना? द्रौपदी, पांचाली, कृष्ण या याज्ञसेनी, सभी संज्ञाएं विशेषण है या हैं या संबंध सूचक। कभी गौर किया है तुमने मेरा कोई नाम नहीं। द्रोणाचार्य के अपमान का बदला चुकाने को चुकाने को पिता को चाहिए था एक योद्धा, और धृष्टद्युम्न के पीछे यज्ञ की अग्नि से औचक ही निश्रित में इस सबको स्तब्ध कर खुद ही प्रयोजन बनती रही आजन्म। सुई की नोक के बराबर भूमि न पाने वाले लोगों के औरस अब तक मुझ पर उंगली उठाते थकते नहीं कि लाखों लोगों की मृत्यु का कारण मैं रही। और भी कई कहानियाँ बुन ली हैं। महज इसलिए कि मैं कभी रोई नहीं, गिड़गिड़ाई नहीं, न माँ के सम्मुख जब उन्होंने बांट दिया पांच बेटों में, और न कुरुसभा में जहाँ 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 पांच पांच पतियों के बावजूद मैं अकेली पड़ गई। फ्रेंड्स इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है वन वन हंड्रेड, तो इसका निश्रित शब्द क्या है? तो ये है हमारा एक तत्सम शब्द, ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred one, Dronacharya शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number three, Drona plus Acharya, option number three इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड टू, यहाँ पांचाली से क्या आशय है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, एक मिनट फिर से हम पैराग्राफ को देख लें। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, पांचाली, पांचाल देश की राजकुमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थ्री, पिता को चाहिए था एक योद्धा, यहाँ किस योद्धा की बात हो रही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, धृष्टद्युम्न की यहाँ पर बात की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred four, यहाँ यज्ञ की अग्नि से कौन उत्पन्न हुआ? तो यज्ञ की अग्नि से उत्पन्न हुए थे धृष्टद्युम्न और द्रौपदी। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred five, Kurusabha में उपस्थित द्रौपदी के पतियों को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, पांडव। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? पांडव। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred six, सभी बच्चे उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं।
जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती हैं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred seven, प्राथमिक स्तर पर किसी गतिविधि या किसी खेल के लिए अनुदेशन दिया जाना चाहिए बच्चों के घर की भाषा या मातृभाषा में। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight one hundred eight, निम्नलिखित कथन के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? कविता, गीत एवं मंत्र वे तरीके हैं जिनसे बच्चे, तो इसका right answer option number three विषय वस्तु के माध्यम से व्याकरण सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड नाइन, शिक्षक बच्चों का आकलन करता है, करती है बच्चों को उनके आगे के अधिगम के लिए सहायता प्रदान करने हेतु योजना बनाने के लिए। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred ten, द्विभाषी बच्चे या दो भाषा जानने वाले बच्चे किसी बात से बात करते समय एक प्रायः एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं, कहलाता है, ये क्या कहलाता है फ्रेंड्स? तो ये कहलाता है ऑप्शन नंबर वन संकेत बदलना। ये वाला क्वेश्चन हमने अभी अभी पढ़ा था पिछले वाले एग्जाम पेपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred eleven, बच्चे अपने लिखने की शुरुआती यात्रा आड़ी तिरछी रेखाएं बनाकर करते हैं, ये चिन्ह कहलाते हैं। तो ये चिन्ह कहलाते हैं फ्रेंड्स करीम कांटे या स्क्रिबलिंग। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number one hundred twelve, निम्नलिखित में से कौन सा एक कौशल बच्चों को उनका हस्तलेखन विकसित करने में सहायता करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर धागे में मन के पिरोना। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है हमारा question number one hundred thirteen, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा की पुस्तक में चित्रों के बारे में सबसे महत्वपूर्ण है? तो इसका right answer option number one हो जाएगा चित्र अपरिचित एवं याद किए जा सकने वाले संदर्भों में भाषा को समझने में मदद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred fourteen number question, कहानियाँ बच्चों को भाषा अधिगम का आनंद लेने तथा उनमें डैश विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। तो इसका right answer option number one साहित्य की सराहना बोध। कहानियाँ बच्चों को भाषा अधिगम का आनंद लेने तथा उनमें साहित्य की सराहना बोध विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number one hundred fifteen, बच्चों में भाषा जैविक रूप से उपस्थित होती है तथा वह भाषा बच्चों में ठीक उसी तरह से विकसित होती है जैसे कि अन्य जैविक कार्य। यह कथन किसका है? तो यह कथन है फ्रेंड्स नॉम चॉम्स्की का। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड सिक्सटीन, प्रभावी रूप से व्याकरण पढ़ा पढ़ाने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर नियमों को रट कर तथा अभ्यास करके व्याकरण सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number one hundred seventeen, निम्नलिखित में से किस पर साक्षरता अर्जित करने में कुशलता होनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री अर्थापन करना एवं भाषा की समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number one hundred eighteen, शिक्षा में भाषा अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए तकनीकी प्रौद्योगिकी का प्रयोग करना डैश कहलाता है। क्या कहलाता है फ्रेंड्स? यह कहलाता है I T C. Option number two इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 119, विद्यार्थियों के अधिगम के आकलन के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग मार्गदर्शिका को करते हैं डैश। क्या करते हैं फ्रेंड्स? रूब्रिक्स। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है ये आज की इस वीडियो का। व्याकरण अनुवाद विधि अधिक बल देती है किस पर? शुद्धता पर। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोगों ने 11 जनवरी 2022, 17 जनवरी 2022 और 21 जनवरी 2022 को जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसका फर्स्ट पेपर का हिंदी का पेपर सॉल्व किया। फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी, भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।